आप सोचते होंगे कि मैं जो पल्स के बारे में आपको बार बार बता रहा हूँ तो उसका रीज़न ये है कि यहाँ पे आप देखें कि जैसे ये क्रिस्टल है और ये क्रिस्टल से जो Frequency जनरेट होती है, वो Frequency का जो ग्राफ बनता है, आप देखे होंगे, वो ग्राफ इसके डिज़ाइन के अनुसार जो है वो फिक्स किया होता है कि ये जो है Frequency कितने की होगी। और जो ग्राफ बनता है यानी जो डिज़ाइन बनती है वो एक डीसी बहुत छोटे से वोल्टेज से ही इसे डिज़ाइन किया जाता है। वहाँ पे कोई एसी वोल्टेज नहीं होता, लेकिन एसी वोल्टेज ना होने के बाद भी जो है ये जो है क्रिस्टल एक ऐसा काम करता है जो कि ऑन और ऑफ दोनों कंडीशन में एक एक कैरियर का काम करता है, जिस पे सारे हमारे सिग्नल और वोल्टेज हमारे जो है उस पर एक बस चेचिस की तरह जो है सवार होके वो ट्रेवल करते हैं। एक सिग्नल को दूसरे सिग्नल को जितने भी सिग्नल होंगे एक बस पे ट्रेवल करके और कहाँ से कहाँ पे पहुँचना है इसका डिसाइड एक प्रोसेसर के द्वारा होता है। और इसमें जितने भी डीसी सप्लाई यूज किए गए हैं, ये डीसी सप्लाई में जो भी फंक्शन हैं आप बहुत ध्यान से देखेंगे Frequency और वोल्टेज के अकॉर्डिंग ही काम करते हैं, वो भी एक डीसी। इसलिए सबसे बड़ी सप्लाई जो यहाँ मानी जाती है 220 वोल्ट की एसी। एसी के बाद हम डीसी बनाते हैं और हमको कितने वाटेज की ज़रूरत होती है उसके अनुसार हम एसीएमपीएस के सप्लाई को डिज़ाइन करते हैं और डिज़ाइन करने के बाद इसके आउटपुट से जो सप्लाई लेते हैं डीसी, वहाँ भी ये डिसाइड करते हैं कि किस सेक्शन को कितना वोल्टेज चाहिए और वो वो वोल्टेज वहाँ पे उस उस सेक्शन को एक्टिव करने के लिए दे दिए जाते हैं। यही कारण होता है कि जब हमारा कोई सेक्शन फंक्शन नहीं करता तो वहाँ पे सप्लाई सबसे पहले चेक किया जाता है कि चाहे रैम की सप्लाई हो, चाहे चाहे यहाँ पे फ्लैश आईसी की सप्लाई हो। तो इसके कुछ सिम्टम होते हैं, यानी लक्षण का लीजिए, उसे देखकर हम आसानी से समझ सकते हैं कि फॉल्ट कहाँ से है। और यही हमको सीखना भी चाहिए, क्योंकि कोई फिक्स फॉल्ट जो है सीखने से हमारे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते। क्या पता वो फॉल्ट आपको मिले या ना मिले जिस फॉल्ट के बारे में बताया जाता है। तो इसलिए सबसे पहले इसके ऑपरेटिंग सिस्टम को समझना बहुत ज़रूरी होता है।